ANOVA, analysis of variance. Analysis of variance हम उस वक्त अप्लाई करते हैं जब हमने दो से ज़्यादा सैंपल्स के मीन्स को कंपेयर करना हो। Analysis of variance is used when we are interested to compare the means of more than two samples. अब दो से ज़्यादा सैंपल्स के मीन्स को कंपेयर करने के लिए हम टी टेस्ट का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अगर हम टी टेस्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं तो फिर हम ANOVA को क्यों यूज़ करते हैं? इस वजह से यूज़ करते हैं कि टी टेस्ट में एक वक्त में हम सिर्फ दो सैंपल्स को कंपेयर कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर हमारे पास तीन सैंपल्स हैं तो पहले हम सैंपल वन और टू को कंपेयर करेंगे, फिर हम सैंपल वन और थ्री को कंपेयर करेंगे, फिर हम टू और थ्री को कंपेयर करेंगे। इससे क्या होगा? इससे नंबर ऑफ कैलकुलेशंस भी बढ़ेंगी और टाइम भी ज्यादा होगा, एरर के चांसेस भी बढ़ जाएंगे। इसी तरीके से अगर हमारे पास सैंपल तीन से भी ज्यादा है, चार, पाँच, छः, दस, तो उसके लिए हमें बहुत ज्यादा कैलकुलेशंस करनी पड़ेंगी, जबकि ANOVA के अंदर ये सहूलत मौजूद है कि एक वक्त के अंदर हम बहुत ज़्यादा सैंपल्स को कंपेयर कर सकते हैं। इसीलिए हम ज़्यादा सैंपल्स के मीन्स को कंपेयर करने के लिए एनालिसिस ऑफ वेरिएंस अप्लाई करते हैं। अब एनालिसिस ऑफ वेरिएंस एक पैरामीट्रिक टेस्ट है, यानी ये नॉर्मल डाटा के ऊपर अप्लाई किया जाता है। अब जो एनालिसिस ऑफ वेरिएंस है इसके लिए कुछ अजम्पशंस हैं। अगर हम इन अजम्पशंस को मैट कर रहे हों, हमारा डाटा इन अजम्पशंस के ऊपर पूरा उतर रहा हो, तो फिर हम एनालिसिस ऑफ वेरिएंस अप्लाई करेंगे, अदरवाइज एनालिसिस ऑफ वेरिएंस हम अप्लाई नहीं करेंगे। पहली अजम्पशन क्या है कि जो नंबर ऑफ सैंपल्स हैं it must be more than two, दो से ज्यादा सैंपल्स होने चाहिए। उसके बाद data should be normally distributed. अगर डाटा स्क्यूड है तो उसके ऊपर हम एनालिसिस ऑफ वेरिएंस अप्लाई नहीं करेंगे, हम सिर्फ नॉर्मल डाटा जो कि नॉर्मल कर्व को फॉलो कर रहा हो उसके ऊपर एनालिसिस ऑफ वेरिएंस अप्लाई करेंगे। उसके बाद जिन सैंपल्स को हम कंपेयर करने जा रहे हैं these samples must be independent. अगर ये इंडिपेंडेंट नहीं होंगे तो फिर हम एनालिसिस ऑफ वेरिएंस अप्लाई नहीं करेंगे। और चौथी कंडीशन होमोजेनिटी ऑफ वेरिएंसेस, यानी जिन सैंपल्स को हम कंपेयर करने जा रहे हैं इनके जो वेरिएंसेस हैं वो सेम होने चाहिए। यहाँ पे सेम से क्या मुराद है? इसका हरगिज मतलब ये नहीं है कि उनकी वैल्यूज बराबर बराबर हों, उसका मतलब ये है कि इनके जो वेरिएंसेस हैं उसके अंदर स्टैटिस्टिकल डिफरेंस मौजूद नहीं होना चाहिए, वो सेम होने चाहिए स्टैटिस्टिकली। तो अगर हमारा डाटा इन अजम्पशंस के ऊपर पूरा उतरता है कि सैंपल साइज दो से ज़्यादा हो, डाटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड हो, सैंपल्स इंडिपेंडेंट हो और उनके जो वेरिएंसेस हैं वो होमोजीनियस हो, वो सेम हो, तो फिर हम एनालिसिस ऑफ वेरिएंस अप्लाई कर सकते हैं। अब फॉर एग्जांपल हमारे पास तीन ग्रुप्स हैं, हम तीन ग्रुप्स को कंपेयर करना चाहते हैं। हमारे पास दो मेडिसिन्स हैं जो कि डायबिटिक पेशेंट्स के लिए बनाई गई हैं। कंपनी ए क्लेम करती है कि हमारा प्रोडक्ट ज़्यादा बेहतर है, कंपनी बी क्लेम करती है कि हमारा प्रोडक्ट ज़्यादा बेहतर है। तो हमने कुछ इंडिविजुअल सेलेक्ट किए जो कि डायबिटिक थे, उनका हमने ग्लूकोज लेवल पहले से मालूम कर लिया। उसके बाद वो जो मेडिसिन्स थी वो हमने उन जो पेशेंट्स थे उनको दी। एक ग्रुप दस का था, जो मेडिसिन वन है या ए है हमने वो ग्रुप नंबर वन को दी और मेडिसिन जो बी है वो ग्रुप नंबर टू को दी। दोनों ग्रुप्स के अंदर नंबर ऑफ इंडिविजुअल सेम थे, उनकी हेल्थ कंडीशन सेम थी, उनके एज, उनकी सेक्स एक जैसी थी। इसी तरीके से एक ग्रुप हमने ऐसा भी लिया जो कि नॉर्मल था, जो नॉर्मल पर्सन्स थे। अब हमने इन तीनों ग्रुप्स को कंपेयर करना है। एक महीना मेडिसिन खिलाने के बाद इनका जो ग्लूकोज का लेवल है उसको हम कंपेयर करना चाहते हैं, तो इस केस के अंदर हम एनालिसिस ऑफ वेरिएंस अप्लाई करेंगे। इसी तरीके से हमारे पास तीन एग्रीकल्चरल फील्ड हैं, हम इन थ्री एग्रीकल्चरल फील्ड्स के अंदर जो प्लांट्स हैं उनकी हाइट्स को कंपेयर करना चाहते हैं। हम रैंडमली तीनों फील्ड्स में से ट्वेंटी ट्वेंटी प्लांट्स सेलेक्ट कर लेते हैं और उनकी हाइट्स को मालूम कर लेते हैं। उसके बाद हम इन हाइट्स को कंपेयर करना चाहते हैं, तो क्योंकि दो से ज़्यादा सैंपल्स हैं इस वजह से इनके कंपैरिजन के लिए हम एनालिसिस ऑफ वेरिएंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एनालिसिस ऑफ वेरिएंस एक ऐसा टेस्ट है दो जो दो से ज़्यादा सैंपल्स के मीन्स को कंपेयर करने के लिए यूज होता है। इसके लिए सैंपल दो से ज़्यादा हो, सैंपल इंडिपेंडेंट हो, उनके वेरिएंसेस सेम हो और जो डाटा है वो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड हो।